भारत में 30 देशों से जनवरी 2023 से नवंबर 2023 तक करीब दो करोड़ पेटी सेब आयात हुआ है। भारी मात्रा में सेब आयात होने से सीए स्टोर में रखे हिमाचली सेब की मांग घट गई है। इससे बागवानों को करोड़ों के नुकसान उठाना पड़ रहा है। ईरान, अफ़गानिस्तान, न्यूजीलैंड और चिली, यूएस और ब्राज़ील से सबसे अधिक सेब आयात हुआ है। ईरान का सेब अवैध रूप से भारत पहुँच रहा है, जिसके चलते इसके दाम कम है। South Asian free trade area के चलते बिना शुल्क चुकाए ईरानी सेब अफ़गानिस्तान के रास्ते भारत पहुँच रहा है। खर्चा कम होने के कारण यह सस्ता है। हिमाचल के बागवानों का करीब एक करोड़ पेटी सेब सीए स्टोर में है। विदेशों से भारी मात्रा में सस्ता सेब आयात होने से हिमाचल के बागवानों को नुकसान का डर सता रहा है। हर साल बाहरी देशों से भारी मात्रा में सेब आयात होता है। सेब की खपत के लिए विदेशों को भारत में बड़ा बाज़ार मिलता है। हिमाचल के बागवानों की मांग है कि जब तक स्थानीय सेब पूरी तरह खत्म नहीं होता, तब तक विदेशी सेब के आयात पर रोक रहनी चाहिए। सेब के आयात पर बेस रेट प्रति किलो 50 से बढ़ाकर सौ रुपये और विदेशों के सेब पर आयात शुल्क सौ फ़ीसदी किया जाना चाहिए, तभी स्थानीय सेब उत्पादकों को फ़सल के संतोषजनक दाम मिलेंगे। हिमाचल सरकार ने भी विदेशी सेब पर आयात शुल्क सौ फ़ीसदी करने की मांग केंद्र सरकार को भेजी है। बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी का कहना है कि केंद्र सरकार से आयात शुल्क बढ़ाने और डब्ल्यूटीओ में सेब बागवानों का मुद्दा प्रमुखता से उठाने की मांग की गई है। केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल को पत्र लिखकर विदेशों से आयात हो रहे सेब का बेस रेट सौ रुपये प्रति किलो तथा आयात शुल्क सौ फ़ीसदी करने का आग्रह किया है। डब्ल्यूटीओ में भी सेब उत्पादकों की मांग प्रमुखता से उठाने की मांग की गई है। विदेशों से पहुँच रहे सेब के कारण हिमाचल, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर के सेब उत्पादकों को नुकसान उठाना पड़ रहा है। Nation speaks bureau report. Bharat में 30 देशों से जनवरी 2023 से नवंबर 2023 तक करीब दो करोड़ पेटी सेब आयात हुआ है। भारी मात्रा में सेब आयात होने से सीए स्टोर में रखे हिमाचली सेब की मांग घट गई है। इससे बागवानों को करोड़ों के नुकसान उठाना पड़ रहा है। ईरान, अफ़गानिस्तान, न्यूजीलैंड और चिली, यूएस और ब्राज़ील से सबसे अधिक सेब आयात हुआ है। ईरान का सेब अवैध रूप से भारत पहुँच रहा है, जिसके चलते इसके दाम कम है। South Asian free trade area के चलते बिना शुल्क चुकाए ईरानी सेब अफ़गानिस्तान के रास्ते भारत पहुँच रहा है। खर्चा कम होने के कारण यह सस्ता है। हिमाचल के बागवानों का करीब एक करोड़ पेटी सेब सीए स्टोर में है। विदेशों से भारी मात्रा में सस्ता सेब आयात होने से हिमाचल के बागवानों को नुकसान का डर सता रहा है। हर साल बाहरी देशों से भारी मात्रा में सेब आयात होता है। सेब की खपत के लिए विदेशों को भारत में बड़ा बाज़ार मिलता है। हिमाचल के बागवानों की मांग है कि जब तक स्थानीय सेब पूरी तरह खत्म नहीं होता, तब तक विदेशी सेब के आयात पर रोक रहनी चाहिए।
सेब के आयात पर बेस रेट प्रति किलो 50 से बढ़ाकर सौ रुपए और विदेशों के सेब पर आयात शुल्क सौ फ़ीसदी किया जाना चाहिए, तभी स्थानीय सेब उत्पादकों को फ़सल के संतोषजनक दाम मिलेंगे। हिमाचल सरकार ने भी विदेशी सेब पर आयात शुल्क सौ फ़ीसदी करने की मांग केंद्र सरकार को भेजी है। बागवानी मंत्री जगत सिंह नेगी का कहना है कि केंद्र सरकार से आयात शुल्क बढ़ाने और डब्ल्यूटीओ में सेब बागवानों का मुद्दा प्रमुखता से उठाने की मांग की गई है। केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल को पत्र लिखकर विदेशों से आयात हो रहे सेब का बेस रेट सौ रुपए प्रति किलो तथा आयात शुल्क सौ फ़ीसदी करने का आग्रह किया है। डब्ल्यूटीओ में भी सेब उत्पादकों की मांग प्रमुखता से उठाने की मांग की गई है। विदेशों से पहुँच रहे सेब के कारण हिमाचल, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर के सेब उत्पादकों को नुकसान उठाना पड़ रहा है। Nation speaks bureau report.